हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे, चलिए टॉपिक बताता हूं। देखिए, सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे कि भूगोल सॉरी bhuskhalan क्या है, ठीक है, bhuskhalan क्या है। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे bhuskhalan ke karan, ठीक है, bhuskhalan किस कारण से होता है। और फिर उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे bhuskhalan को रोकने के उपाय, यानी bhuskhalan किस तरह से होता है, उसके कारण क्या है और bhuskhalan को किस तरह से रोका जाता है, ठीक है, रोका जा सकता है या उसके रोकने के क्या उपाय हैं, उसके रोकथाम के क्या उपाय हैं, ये सभी डिटेल्स में आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, अच्छे से समझने की कोशिश कीजिएगा और वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है, दूसरा वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। तो देखिए, bhuskhalan होता क्या है, सबसे पहले ये जानते हैं। bhuskhalan क्या है, देखिए समझने की कोशिश कीजिएगा। जैसे कोई भी जगह है, ठीक है, या किसी भी भूखंड का कट करके एक जगह से दूसरे जगह पर घिसकना, ठीक है, खिसकना क्या कहलाता है, bhuskhalan कहलाता है, ठीक है। चलिए इसको जान लीजिए थोड़ा सा। देखिए, bhuskhalan एक प्राकृतिक आपदा या घटना है जिसमें भूमि क्षेत्र का एक स्थान से दूसरे स्थान की ओर खिसकना या गिरना, पथरीली मिट्टी का बहाव या चट्टान गिरने की घटनाएं शामिल होती हैं। जैसे क्या होता है कभी-कभी कि पहाड़ वगैरह जो होते हैं वो पूरा मतलब कि घिस अलग घिसकने लगते हैं, या फिर क्या होता है कि वो धीरे-धीरे जो है ऊपर से जो है स्खलित होने लगते हैं, धीरे-धीरे नीचे मतलब गिरने लगते हैं, चट्टान जो है बहने लगते हैं धीरे-धीरे, ठीक है, मतलब कि जैसे पानी बहता है उस तरह से ऊपर से पूरा एकदम ढहने लगता है पूरा, तो इसको कहते हैं bhuskhalan, ठीक है। जैसे आप इस फोटो में देख सकते हैं कि जो रोड पर किस तरह से जो है पहाड़ पूरा जो है कट करके गिर गया है, इसी को bhuskhalan कहा जाता है, ठीक है। मतलब ऑटोमेटिक जो है पहाड़ कभी-कभी क्या होता है कि ढहने लगता है, या कभी-कभी जो कोई ज़मीन है वो कभी जो है क्या होता है कि खिसकने लगता है एक जगह से दूसरे जगह, उन सबको bhuskhalan कहते हैं, ठीक है। bhuskhalan से जन धन दोनों की हानि होती है, जिसकी औसत गति 260 फीट प्रति सेकंड होती है। मतलब जब bhuskhalan होता है तो 260 फीट प्रति सेकंड की गति से होता है, ठीक है। bhuskhalan गुरुत्वाकर्षण बल, नदियों द्वारा किए जाने वाले कटाव, वनों की कटाई, गलत कृषि प्रणाली आदि कारणों से होता है।
जिससे मानव व अन्य सभी जीवों को भारी नुकसान होने की संभावनाएं होती हैं। जो भूस्खलन होता है उसके बहुत सारे कारण होते हैं, उनमें से ही मुख्य कारण के बारे में हम लोग जानेंगे इसमें। तो आप यहाँ तक तो समझ गए कि भूस्खलन क्या है या भूस्खलन किसे कहते हैं, ठीक है। अब चलिए हम लोग जानते हैं भूस्खलन के क्या कारण हैं। देखिए, भूस्खलन के कारण, reason of landslide in Hindi, ठीक है, मतलब कि जो है भूस्खलन को landslide कहा जाता है। देखिए, सबसे पहला कारण है अपक्षय या अपरदन। जो अपक्षय या अपरदन किस तरह से भूस्खलन की प्रक्रिया में सहायता करता है, ठीक है। देखिए, जिन चट्टानों में खनिज पदार्थ की मात्रा अधिक पाई जाती है उन चट्टानों में अपक्षय या अपरदन की क्रिया अधिक अपनाई जाती है, ठीक है। चट्टानों में अधिक अपक्षय या अपरदन की क्रिया की वजह से उन चट्टानों में जल की मात्रा अधिक हो जाती है और चट्टानों पर धूप पड़ने पर वह सूखने लगता है, जिसके कारण क्या होता है कि यह जो है नीचे की ओर खिसकने लगती है और इसके अलावा अपक्षय या अपरदन से भूमि कच्ची पड़ जाती है, जिससे उसमें भूस्खलन की संभावनाएं अधिक बढ़ जाती हैं। देखिए, मान लीजिए कोई पहाड़ में खनिज बहुत ज़्यादा पाया गया, ठीक है, और जो है खनिज निकालने के चक्कर में क्या किए कि जो है भूगर्भ शास्त्री लोग, सॉरी भूगर्भ मतलब जो खनिज वगैरह निकालते हैं पहाड़ों से, पत्थरों से, वो लोग क्या किए कि इसमें पूरा पानी डाल दिए, ठीक है, गड्ढा करके और पानी डाल दिए, जिससे होता यह है कि मिट्टी धीरे धीरे बह जाता है और जो खनिज पदार्थ होता है वो वहीं पर रह जाता है। तो इससे होता क्या है कि पहाड़ पूरा कमज़ोर कमज़ोर हो जाता है और कमज़ोर होता है तो अगर थोड़ा सा भी भूकंप आया तो क्या हुआ, वो पूरा खसक जाएगा नीचे, ठीक है, पूरा एकदम पानी की जैसा बह जाएगा, क्योंकि उसका घनत्व कम हो जाता है, ठीक है। तो इस तरह से अपक्षय की प्रक्रिया या अपरदन की प्रक्रिया जो है भूस्खलन में सहायता करती है, ठीक है। मतलब भूस्खलन का कारण ये है, बहुत बड़ा कारण है ये, चट्टानों में भूस्खलन का यह प्रमुख कारण है, ठीक है। इसके बाद गुरुत्वाकर्षण, गुरुत्वाकर्षण के कारण किस तरह से भूस्खलन होता है। देखिए, गुरुत्वाकर्षण के कारण भी भूस्खलन होने की संभावनाएं रहती हैं। खड़ी और बड़ी चट्टानों में गुरुत्वाकर्षण बल के प्रभाव के कारण इन चट्टानों में भूस्खलन हो जाता है। कभी-कभी क्या होता है कि चट्टान पूरा खड़े है और जो है ज़्यादा गुरुत्वाकर्षण, मतलब कि लगातार गुरुत्वाकर्षण लग रहा है, अब ये सह सहन किए हुए है, सहन किए हुए है, अचानक पता चला कि असहनीय हो गया, तो क्या हुआ, डायरेक्टली यहाँ से नीचे ऐसे घसकना शुरू हो गया, ठीक है। यह ज़मीन है, यहाँ पर पहाड़ है और ये क्या होगा, धीरे धीरे इस तरह से ऐसे नीचे इसका जो है मिट्टी ऐसे घसकने लगा, ठीक है, धीरे धीरे इधर फैल जाएगा पूरा।
इधर भी फैल जाएगा इस तरह से, ठीक है। तो गुरुत्वाकर्षण के कारण जो है भूस्खलन इस तरह से होता है। इसके बाद वनों का कटाव, वन के कटाव से किस तरह से भूस्खलन होता है। देखिए, वन जब काटे जाते हैं तो क्या होता है कि वन जो होते हैं कहाँ पर होते हैं, पर्वत जो है पहाड़ पर होते हैं, ठीक है। या तो पहाड़ों पर जो होते हैं वन, उसमें क्या होता है कि वन पूरा मिट्टी को ऐसे जकड़े हुए रहता है, ठीक है। मतलब कि उसका जड़ मिट्टी को पूरा जकड़े हुए रहता है। अब जकड़े हुए रहता है तो अगर पेड़ को काट दिया जाए तो उसका जो है जकड़े हुए है, मिट्टी को जो पकड़े हुए है वो क्या होगा, पकड़ उसका कमज़ोर हो जाएगा। पकड़ कमज़ोर होगा तो पहाड़ की मिट्टी क्या होगी, उस पर जो है उसको मतलब कि आ, क्या कहें उसका घनत्व कम हो जाएगा, ठीक है। अब जब भूकंप वगैरह आया, कुछ और बारिश वगैरह आया तो क्या होगा, वो धीरे धीरे कट करके बहने लगेगा। तो इस तरह से अपरदन की क्रिया हो गई और उसी अपरदन की क्रिया के कारण क्या हुआ, जो है भूस्खलन हो गया। देखिए, वनों की अत्यधिक कटाव भूस्खलन का एक प्रमुख कारण है। वनों के अत्यधिक कटाव से भूमि धीरे धीरे कमजोर पड़ने लगती है, जिससे उसमें अचानक या धीरे धीरे मिट्टी का कटाव होने लगता है, जिसे भूस्खलन कहा जाता है, ठीक है। मतलब कि जो है पेड़ को काटेंगे तो क्या होगा कि मिट्टी कमज़ोर पड़ जाएगी, ठीक है। मतलब कि मिट्टी की जो पकड़ है वो कमज़ोर हो जाएगी और जिसके कारण भूस्खलन हो जाएगा। वृक्षारोपण भूस्खलन को रोकने का सबसे अच्छा उपाय है। जिस स्थान पर वनों की संख्या अधिक होगी उस स्थान पर भूस्खलन की संभावनाएं सबसे कम होगी, क्योंकि जो है मिट्टी की जो सॉरी पेड़ की जो जड़ है वो मिट्टी को पूरा पकड़े हुए रहती है, ठीक है। इस तरह से जो है भूस्खलन कम होता है, ठीक है। भूस्खलन होता ही नहीं है, जहाँ पर पेड़ पौधा ज़्यादा होते हैं वहाँ पर भूस्खलन नहीं होता है, ठीक है। और जहाँ पेड़ नहीं होंगे वहाँ पर अचानक भूकंप वगैरह आया तो क्या हुआ, पूरा भूस्खलन हो जाएगा। चलिए आगे भूकंप। अब भूकंप किस तरह से काम करता है भूस्खलन करने में। देखिए, भूकंप एक प्राकृतिक आपदा है जो किसी निश्चित क्षेत्र को आंतरिक रूप से प्रभावित कर देता है। यह विवर्तनिक बलों के साथ जुड़ा होता है। भूकंप भूस्खलन का कारण है क्योंकि भूकंप से होने वाले कंपन से भूमि इतनी कमज़ोर पड़ जाती है कि उसमें कटाव या अपरदन होने लगता है, जिनका विशाल रूप भूस्खलन कहलाता है। जैसे भूकंप आया तो पूरा पहाड़ हिला दिया, पहाड़ हिलाया तो क्या हुआ, उसकी जो है मिट्टी कमज़ोर पड़ गई, ठीक है। पहाड़ कमज़ोर पड़ गया तो वो क्या हुआ, उसमें अपरदन होने लगेगा, ठीक है। और ज़्यादा भूकंप आ गया तो ज़्यादा अपरदन हुआ तो वही क्या हुआ, धीरे धीरे भूस्खलन हो गया।
ज़्यादा अपरदन भी भूस्खलन होता है। अगर यहाँ पर देखिए भूकंप क्या है, भूकंप के कारण क्या है, इसके बारे में भी वीडियो बना दिया गया है, आपको हमारे चैनल पर ही मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। अगला है निर्माण कार्य। निर्माण कार्य किस तरह से भूस्खलन के कारण है, चलिए जानते हैं। देखिए, मानव अपनी सुविधा के लिए प्रकृति के संसाधनों का दोहन कर रहा है, परंतु इन कार्यों से प्रकृति, अन्य जीवों एवं स्वयं मानव को बहुत हानि हो रही है। मानव अपनी सुविधा के लिए कई निर्माण कार्य कर रहा है, जैसे रेल और जो सड़क निर्माण हो रहे हैं, जिसके लिए कि भूमि कटान हो रहा है और जो है भूमि का कटाव हो रहा है, पेड़ का कटाव हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह से भूमि कच्ची पड़ जाती है, मतलब कि भूमि कमज़ोर हो जा रही है, जिसकी वजह से भूस्खलन की घटना होती है, ठीक है। तो इस तरह से इनके कारण है। एक और है कारण है ज्वालामुखीय विस्फोट। ज्वालामुखी के विस्फोट के कारण उत्पन्न हुए कंपन से जब निकटवर्ती क्षेत्रों में भूमि नीचे की ओर सरकने या काटने लगती है तो इसे भूस्खलन कहा जाता है। जैसे कहीं पर क्या हुआ कि ज्वालामुखी फट गया, ठीक है, ऐसे फटा पूरा एकदम प्रेशर से, ठीक है, पूरा एकदम स्पीड में फटा और कंपन हुआ, पूरा कंपन हुआ तो इधर का जो पहाड़ वगैरह है छोटा मोटा, वो क्या हुआ, उसको वो जो हिलने लगेगा, भूकंप जैसा हो जाएगा। तो यह जो है हिलने लगता है और ये जो है धीरे धीरे क्या हुआ, ऊपर से पूरा इसका जो है मिट्टी वगैरह ये नीचे बहने लगा, ठीक है। तो इस तरह से ज्वालामुखी विस्फोट के कारण आ, जो है भूस्खलन होता है। इसके बाद ज्वाला जलवायु, जलवायु के कारण किस तरह से जो है भूस्खलन होता है। देखिए, भूस्खलन के होने के कारणों में जलवायु, जिसमें वर्षा सबसे महत्वपूर्ण कारक है। जिन क्षेत्रों में जलवायु अधिक वर्षा वाली होती है, उन क्षेत्रों में अधिक वर्षा होने से भूमिगत संतृप्त हो जाती है, जिससे भूमि में अतिरिक्त जल की मात्रा पाई जाने के कारण वह कमज़ोर पड़ जाती है। वह अत्यधिक भारी वर्षा भी भूस्खलन का कारण होती है। जब ज़्यादा बारिश होगी तो क्या हुआ, वहाँ पर ज़्यादा मिट्टी में ज़्यादा पानी होगा, ज़्यादा पानी होगा तो मिट्टी की पकड़ जो है क्या हो, कमज़ोर होगी, कमज़ोर होगी तो वहाँ पर थोड़ा सा भी इधर उधर हुआ तो भूस्खलन पूरा हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद है आगे अन्य मानवीय हस्तक्षेप, ठीक है। उसके बाद हम लोग रोकथाम के उपाय पढ़ेंगे। अन्य मानवीय हस्तक्षेप जैसे और भी जो है खनन हो रहे हैं, ठीक है, उत्खनन हो रहे हैं, तकनीकों का उपयोग हो रहा है, इसके द्वारा भी भूस्खलन बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, ठीक है। मानवीय हस्तक्षेप में जो मुख्य है वनों की कटाई है, समाशोधन है, सड़कों का निर्माण है, भूमि परिवर्तन है, जलाशयों का निर्माण है, ठीक है, बांधों का निर्माण, और इन सभी के कारण भूस्खलन भी होता है।
जैसे बांधों का निर्माण हुआ तो पानी ज़्यादा रुक गया, पानी ज़्यादा रुका तो अगल बगल के जो पहाड़ वगैरह हैं उसमें ज़्यादा पानी हो जाएगा, ठीक है, ज़मीन में ज़्यादा पानी होगा और ज़्यादा पानी होगा तो क्या होगा, भूस्खलन होगा, क्योंकि मिट्टी की पकड़ कमज़ोर हो जाएगी। ज़्यादा बारिश हुआ तो तुरंत भूस्खलन हो जाएगा। इसके बाद अब चलिए जानते हैं भूस्खलन की रोकथाम के क्या-क्या उपाय हैं। देखिए पॉइंट बाय पॉइंट इसमें जानेंगे। सबसे पहला उपाय है वृक्षारोपण करना एवं वनों की अत्यधिक कटाई पर रोक लगाना। वृक्षारोपण कहा जाता है कि वृक्ष जो है वृक्ष लगाने से बहुत सारी जो है आ, क्या कहें घटनाएँ या दुर्घटनाएँ कहें, ठीक है, प्राकृतिक घटनाएँ वो बहुत मतलब कि रुक जाती हैं, ठीक है। तो वृक्षारोपण करना बहुत ही ज़रूरी है और वनों की कटाई हो सके जितना कम हो तो भूस्खलन को रोका जा सकता है। इसके बाद है भूमि के उपयोग के नियमों को मजबूत करके भूमि को कमज़ोर होने से रोकना। अब जैसे देखिए खनन जब पहाड़ वगैरह से जो है खनिज वगैरह निकालते हैं इस तरह से, ठीक है, इस तरह से निकाले, ऐसे ऐसे करके खान करके इसको और निकाल दिए, ठीक है, इधर से जो है निकाले पूरा जो खनिज वगैरह, और इसमें मिट्टी वगैरह डालते ही नहीं है लोग, ठीक है, या ज़मीन से ऐसे निकाल करके जो सुरंग वगैरह जैसा बना करके और कोयला वगैरह निकाल रहे हैं, ठीक है, कोयला वगैरह निकाल रहे हैं तो इसमें मिट्टी डालना होता है, मिट्टी डालते ही नहीं है, जिसके कारण होता क्या है कि ऊपर से बारिश होती है और ऊपर वाली मिट्टी जो है पूरा पानी उसमें ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, ऊपर वाले लेयर में, नीचे तो पूरा अंदर सुरंग जैसा है और ऊपर वाले में जो है पानी ज़्यादा हो जाती है, जिसके कारण क्या होता है कि भूस्खलन वहाँ पर होता है, ज़मीन पूरा नीचे धंस जाता है, ठीक है, गड्ढे में चला जाता है। तो इस तरह से जो है अन्य मानवीय क्रियाएं जो खनन वगैरह है इस तरह से जो है भूस्खलन को बढ़ावा देती हैं, भूस्खलन का कारण बनती हैं। तो इसको रोकने के लिए जो जहाँ पर भी खनन वगैरह हो रहा है, ठीक है, खनिजों निकालने के लिए उसमें अलग से मिट्टी काट कर डाल दिया जाए तो भूस्खलन की प्रक्रिया कुछ कम हो सकती है, ठीक है। इसके बाद है जल निकासी नियंत्रण के उपायों को अपनाना। अब जैसे जल कहीं पर ज़्यादा भर जाता है तब भी भूस्खलन हो जाता है, ठीक है, आसपास की मिट्टी में ज़्यादा पानी चला जाता है, जिससे मिट्टी में पानी होने के कारण उसकी पकड़ कमज़ोर हो जाती है, जिसके कारण भूस्खलन हो जाता है। तो जल को अगर अच्छे तरीके से नियंत्रित करें, ठीक है, अच्छे तरह से उसका निकासी करें, निकाल दें जल को, बहा दें, तो हो सकता है भूस्खलन कम हो जाए। इसके बाद भूमि महत्व के प्रति लोगों को जागरूक करना और लोगों को शिक्षा प्रदान करना। किसी को पता ही नहीं है कि भू जो भूमि का उपयोग किस तरह से करें, कुछ खनन करवा दे रहे हैं, कुछ ये करवा दे रहे हैं, वो करवा दे रहे हैं, जिसके कारण भूमि कमज़ोर हो जा रही है, जिससे भूस्खलन हो रहे हैं। अगला है तीव्र ढालों की अपेक्षा समतल भूमि में कृषि करना। हाँ, ये भी है। तीव्र ढाल वाले में मान लीजिए पहाड़ पे जो कृषि करते हैं, ठीक है, ये मान लीजिए पहाड़ है, यहाँ से कृषि कर रहे हैं, इस तरह से ऐसे खेती कर रहे हैं, छोटा छोटा ऐसे बना करके, ठीक है, ऐसे जो है खेत बना करके तो कृषि इसमें करते हैं। तो यहाँ पर पानी भरते हैं, ठीक है, पानी डालते हैं, यहाँ पर पानी डालते हैं तो क्या होता है, पानी नीचे चला जाता है, ठीक है, पहाड़ में चला जाता है। अब पहाड़ में जाता है तो यहाँ से क्या हुआ, मिट्टी कमज़ोर हो जाता है, जिसके कारण भूस्खलन होने की संभावना बढ़ जाती है। तो इससे कि ढलान वाले क्षेत्रों में अगर हम जो है कम खेती करें या फिर सीढ़ी नुमा खेती करें तब हो सकता है कि भूस्खलन थोड़ा कम हो, ठीक है। यहाँ पर है भी स्थानांतरित कृषि की अपेक्षा अस्थायी और सीढ़ीनुमा कृषि प्रणाली को अपनाना। इसके बाद ज्वालामुखी व भूमि से सॉरी ज्वालामुखी व भूकंप से प्रभावित क्षेत्रों में वृक्षारोपण करना और खनन उत्खनन क्रिया न करना। जहाँ पर भूकंप आया है वहाँ पर वृक्षारोपण वगैरह करना और खनन जो की जो प्रक्रिया है उसको न करना। मतलब भूकंप जहाँ गया है वहाँ पर खनन वगैरह करेंगे तो क्या है, पहले से भूकंप आया है, भूमि और कमज़ोर है, और भी खनन वगैरह करेंगे तो भूस्खलन और ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से उसको रोकने के लिए जहाँ पर भी भूकंप वगैरह आया है या ज्वालामुखी विस्फोट हुआ है वहाँ पर खनन की प्रक्रिया कम करना, ठीक है, खनन नहीं करना। तो I hope आप यहाँ तक बहुत ही अच्छे से समझ गए होंगे। कोई अगर प्रश्न है, कंफ्यूजन है तो आप कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं हम अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं हम अगले वीडियो में। धन्यवाद।